ओम शांति। बेहद का ग्राहक, पतित पावन, लिबरेटर शिव बाबा संगम पर आकर हम बच्चों को नई नई चीज़ें देते हैं, जिसके बदले में हमारा सब पुराना कखपन ले लेते हैं। ज्ञान देकर हमें नई दुनिया में ले चलते हैं। आज 13 जुलाई 2021 के महावाक्यों में कुछ ऐसी ही बातें हमने सुनी, जिसकी विशेष बातों को अभी हम रिवाइज करते हैं। शिव बाबा ने अपना परिचय इस प्रकार दिया। बाबा सत्य है, चैतन्य है, निराकार को शरीर चाहिए, मैं प्रकृति का आधार लेता हूँ। निराकार परमपिता परमात्मा ज्ञान का सागर है। कहते हैं मैं शरीर में आया हूँ, मेरा ड्रामा में यह पार्ट है। यह जो पहले नंबर का है, इनके ही बहुत जन्मों के अंत में आकर प्रवेश करता हूँ और इनका नाम ब्रह्मा रखता हूँ। भोलानाथ शिव बाबा हम बच्चों का बड़ा ग्राहक कैसे है? पुरानी चीज़ें खरीद करता हूँ, रिटर्न में सब नई नई चीज़ें देता हूँ। ब्यूटीफुल तन मिलता, अपार धन मिलता, हीरे जवाहरों के महल मिलते। पूजा किसकी होती है? पवित्र की ही पूजा होती है। कोई भी मनुष्य की पूजा नहीं हो सकती। विकार से पैदा होने वालों की पूजा नहीं होती। पूजा देवताओं की होती है जो सदैव पवित्र होते हैं। तुम आत्माओं की पूजा होती है क्योंकि तुम बहुतों का कल्याण करते हो। बाप के साथ तुम भारत की खास और दुनिया की आम रूहानी सेवा करते हो, इसलिए बाप के साथ तुम बच्चों का भी पूजन होता है। Aaj ki Murli के अनुसार शिव बाबा की महिमा इस प्रकार है। सत्य, चैतन्य, लिबरेटर, अभोक्ता, सुप्रीम रूह, नॉलेजफुल, पतित पावन, ज्ञान का सागर, दुखहर्ता सुखकर्ता, बेहद का भोलानाथ। कॉन्ट्रास्ट की बातें। याद से तुम स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। वह लड़ाई वाले कहते जो युद्ध के मैदान में मरेगा वह स्वर्ग में जाएगा। हठ योगी हद के सन्यासी, राजयोगी बेहद के सन्यासी। उनका है घर बार से वैराग्य, तुमको सारी दुनिया से वैराग्य है। उनको पता ही नहीं कि सृष्टि बदलती है, तुम्हारे लिए नई दुनिया बन रही है। शिव बाबा है बेहद के बच्चों का ग्राहक, वह होते हैं हद के ग्राहक।
क्या मोक्ष मिलता है? वापस अपने घर कोई जा नहीं सकता। पुनर्जन्म सबको ज़रूर लेना है। घर जाने का समय एक है। फलाना मोक्ष को प्राप्त हुआ, यह गपोड़ा है। कोई भी आत्मा बीच से वापस जा नहीं सकती, नहीं तो सारा खेल बिगड़ जाए। हर एक को सतो रजो तमो में ज़रूर आना है। यह अनादि बना बनाया ड्रामा है, यह कभी बदल नहीं सकता। बाबा को याद करने से क्या फ़ायदे हैं? तूफान उड़ जाते, माया भाग जाती, पुण्य आत्मा बनते, अलॉय निकल जाती, स्वर्ग के मालिक बनते, आत्मा पवित्र सच्चा सोना बनती। हम बच्चों को किन बातों की धारणा करनी है? माया के तूफानों को भगाने के लिए बाप को बहुत बहुत प्यार से याद करना है। आत्मा को योग अग्नि से सच्चा सच्चा सोना बनाना है। बेहद का वैरागी बन इस पुरानी दुनिया को भूल जाना है। दुनिया बदल रही है, नई दुनिया में जाना है, इसलिए इससे संन्यास ले लेना है। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम अटेंशन रखें सारा ही दिन कि हम आत्माओं में जो अलॉय पड़ गई है उसे याद की अग्नि से ज़रूर निकालें। बाबा की याद से आत्मा को स्वच्छ सोना बनाएं। कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें ज़रूर बताइए कि Aaj ki Murli से आपको कौन सी बात पसंद आई जिसे आप धारण करेंगे। ओम शांति।